हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं लोक शिक्षण संचालनालय भोपाल द्वारा जारी वर्ष 2022-23 के लिए जो प्रश्न बैंक जारी की गई है उसका कक्षा बारहवीं के रसायन विज्ञान की प्रश्न बैंक का हल लेकर आए हैं। तो यहाँ पे आज इस वीडियो में हम इसका संपूर्ण हल यहाँ पे देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में सभी विषय के प्रश्न बैंक की playlist की लिंक दी गई है, आप वहां से सभी विषय की प्रश्न बैंक के वीडियो देख सकते हैं। तो वहां पे हमने हर विषय की प्रश्न बैंक तैयार कर रखी है आपके लिए। आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी सब्जेक्ट की प्रश्न बैंक वहाँ पे मिल जाएगी, तो उनका पूरा हल वहाँ पे आपको मिलेगा। शुरू करते हैं ये आज का वीडियो। इसमें आज हम अध्याय तीन, जिसका नाम है विद्युत रसायन, इसके लघुत्तरीय प्रश्नों को हल करने वाले हैं यहाँ पे हम। तो प्रश्न बैंक के जो पार्ट तीन के लघुत्तरीय प्रश्न हैं उन्हें आज हम देखेंगे। इससे पिछले वीडियो में हम अति लघुत्तरीय प्रश्नों को हल कर चुके हैं इस पार्ट के, तो आज हम यहाँ पे लघुत्तरीय प्रश्न देखने वाले हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पे हमारे पास दिया है, ओम का नियम लिखिए। तो ओम का नियम क्या होता है? किसी विद्युत अपघट्य के विलयन में डूबे दो इलेक्ट्रोडों के मध्य विभवांतर V विद्युत अपघट्य के विलयन में से बहने वाली विद्युत धारा के अनुक्रमानुपाती होता है, अर्थात V अनुक्रमानुपाती होता है I के, या फिर इसे V बराबर आर आई भी लिखा जा सकता है, या V बटे I बराबर R, जहां R क्या है, एक स्थिरांक है जिसे विद्युत अपघट्य विलयन का प्रतिरोध कहते हैं। तो ये था हमारा पहला प्रश्न। अब हम इसी का दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न अब हमारे पास यहाँ पे दिया है, विशिष्ट चालकता किसे कहते हैं? तो विशिष्ट चालकता की परिभाषा है, किसी विद्युत अपघट्य पदार्थ के विलयन की प्रतिरोधकता का व्युत्क्रम इसकी विशिष्ट चालकता कहलाती है। इसे कप्पा से प्रदर्शित करते हैं। तो इसके लिए जो सूत्र होता है वो है कप्पा बराबर एक बटे रोह, और इसकी इकाई है ओहम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स है। तो ये था विशिष्ट चालकता की परिभाषा। अब अगला प्रश्न है हमारे पास, सेल के विद्युत वाहक बल से आप क्या समझते हैं? तो सेल का जो विद्युत वाहक बल होता है उसकी हमें परिभाषा यहाँ पे बतानी है।
किसी सेल के दो टर्मिनलों के मध्य विभवांतर को ही उस सेल का विद्युत वाहक बल कहते हैं, बशर्ते सेल विद्युत धारा परिपथ से बाहर न ले जाई जाए, अर्थात जब परिपथ खुला हो, खुले परिपथ में हमेशा ईएमएफ बना रहेगा। तो ये था हमारा तीसरे प्रश्न का उत्तर। अब हम देखते हैं अगला चौथा प्रश्न। चौथे प्रश्न में अब हमारे पास यहाँ पे दिया है कोलराश का नियम क्या है और इसके अनुप्रयोग लिखिए। तो कोलराश का जो नियम होता है वो है अनंत तनुता पर विद्युत अपघट्य की आणविक चालकता का मान उसके धनायनों और ऋणायनों की अनंत तनुता पर आयनिक चालकताओं के योग के बराबर होता है। इसे सूत्र रूप में इस प्रकार से लिखा जाता है, केप के नीचे एम लिखना है, फिर इन्फिनिटी बराबर एक्स, फिर केप के नीचे ए इन्फिनिटी प्लस वाई और केप के नीचे सी और ऊपर इन्फिनिटी। यहाँ पे ये जो केप ए इन्फिनिटी और केप सी इन्फिनिटी जो लिखा है, ये धनायन और ऋणायन की अनंत तनुता पर आयनी चालकताएं हैं। अब ये तो हो गई परिभाषा। अब इसे के अनुप्रयोग भी लिखने हैं तो कोलराश नियम के जो अनुप्रयोग है उसमें पहला है दुर्बल विद्युत अपघट्यों की अनंत तनुता पर मोलर चालकता का निर्धारण, और दूसरा जो अनुप्रयोग है वो है वियोजन की मात्रा की गणना करने में। तो इस प्रकार से ये प्रश्न भी हमारे यहाँ कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं हम पांचवा प्रश्न। प्रश्न है अब हमारे पास, मानक इलेक्ट्रोड विभव किसे कहते हैं? तो मानक इलेक्ट्रोड विभव की हमें परिभाषा बतानी है। यहाँ पे परिभाषा है, जब किसी धातु के इलेक्ट्रोड को उसके लवण विलयन में डुबाया जाता है तो इलेक्ट्रोड तथा विलयन के मध्य उत्पन्न विभव को इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। यदि इलेक्ट्रोड विभव को एक एम सांद्रता तथा दो सौ अट्ठानवे के ताप पर डुबाया जाए तो उसे मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। तो ये थी मानक इलेक्ट्रोड विभव की परिभाषा। अब अगला प्रश्न हमारे पास है यहाँ पे, अर्ध सेल से क्या तात्पर्य है, इसका निरूपण किस प्रकार किया जाता है? तो अर्ध सेल के लिए हम सबसे पहले परिभाषा देखते हैं। एनोड या कैथोड पे होने वाली ऑक्सीकरण या अपचयन अर्ध अभिक्रिया को अर्ध सेल अभिक्रिया कहते हैं। तो ये तो थी अर्धसेल अभिक्रिया की परिभाषा। अब अर्धसेल अभिक्रिया का निरूपण किस प्रकार से किया जाता है? इसमें Zn equal to Zn double plus plus two electron minus, ये तो है ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्योंकि इसमें दो इलेक्ट्रॉन निकले हैं। और C U double plus plus two electron minus equal to C U, ये है अपचयन अभिक्रिया, इसमें दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए गए हैं। तो इस प्रकार से ये हमारा छठा प्रश्न भी कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं हम सातवें प्रश्न को। प्रश्न नंबर सात है, सेल स्थिरांक किसे कहते हैं? तो सेल स्थिरांक की हमें यहाँ पे परिभाषा बतानी है। विद्युत अपघट्य विलयन में डूबे हुए दो समांतर इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी L तथा एक इलेक्ट्रोड के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल A के अनुक्रमा के अनुपात को सेल स्थिरांक कहते हैं। इसे G से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पे इसके लिए सूत्र हो जाएगा G बराबर L बटे A, और इसका जो मात्रक होता है वो होता है सेंटीमीटर इनवर्स है। तो ये हमारा प्रश्न कंप्लीट हुआ। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं, किसी पदार्थ की विद्युत चालकता को प्रभावित करने वाले कारकों को समझाइए। तो विद्युत चालकता को प्रभावित करने वाले कारक हमारे पास यहाँ पे निम्नलिखित है। पहला तो है विलयन की सांद्रता पे। अगर सांद्रता बढ़ाएंगे तो सांद्रता बढ़ाने पर चालकता का मान कम होता है। दूसरा जो पॉइंट है विलायक की श्यानता, मतलब विलायक की श्यानता अगर बढ़ाई जाएगी तो चालकता के मान में कमी आती है। तो विलायक की श्यानता बढ़ाने पर चालकता के मान में कमी आती है। और तीसरा जो पॉइंट है वो है ताप। ताप बढ़ाने पर वियोजन की मात्रा बढ़ जाती है, अतः चालकता का मान भी बढ़ता है। तो इस प्रकार से ये थे तीन पॉइंट। अब देखते हैं हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है गैल्वेनिक सेल की सेल अभिक्रिया उदाहरण सहित समझाइए। तो गैल्वेनिक सेल की सेल अभिक्रिया में दो अभिक्रियाएं हैं। ए वाली जो अभिक्रिया है वो है Z N equal to Z N double plus plus two electron minus, ये तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। और जो बी वाली अभिक्रिया है C U double plus plus two electron minus equal to C U, ये अपचयन अभिक्रिया है। अब सेल अभिक्रियाएं ए तथा बी दोनों अर्ध सेल अभिक्रियाएं कहलाती है। इनकी इलेक्ट्रोड, इनको इलेक्ट्रोड अभिक्रियाएं भी कहते हैं। संपूर्ण क्रिया जो सेल में होती है वह दोनों अर्ध सेल अभिक्रियाओं के योग से प्राप्त होती है, जो रेडॉक्स अथवा सेल अभिक्रिया कहलाती है। तो इसमें हम यहाँ पे और देखेंगे, ये जो दोनों अभिक्रियाएं थी हमारे पास Z N equal to Z N double plus plus two electron minus ऑक्सीकरण अर्धक्रिया और C U double plus plus two electron minus equal to C U अपचयन अर्धक्रिया, इन दोनों को हम जोड़ देते हैं। तो जोड़ने पे क्या होगा, ये टू इलेक्ट्रॉन से टू इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, और बचेगा क्या, Z N plus C U double plus equal to Z N double plus plus C U.
ये है सेल अभिक्रिया। तो उक्त सेल अभिक्रिया में जिंक इलेक्ट्रोड पर ऋण तथा कॉपर इलेक्ट्रोड पर धन आवेश होगा। अतः Zn के आगे हम माइनस लगा देंगे और लास्ट में जो Cu लिखा है इसके पीछे प्लस लगा देंगे और बीच में ये Zn double plus और Cu double plus रहेगा और दोनों के बीच में क्या रहेगा, एक से, लवण सेतु रहेगा। ये जो दो खड़े डंडे खींचे हुए हैं Zn double plus और Cu double plus के बीच में, ये लवण सेतु के लिए हैं। तो इस प्रकार से ये प्रश्न भी हमारा कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं अगला प्रश्न। हम प्रश्न है फेराडे के विद्युत अपघटन का प्रथम नियम लिखिए। तो फेराडे के विद्युत अपघटन का जो प्रथम नियम है वो है विद्युत अपघटन की क्रिया में इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाले पदार्थ की मात्रा प्रवाहित की गई विद्युत की मात्रा के समानुपाती होती है। मतलब पदार्थ की मात्रा अनुक्रमानुपाती है विद्युत की मात्रा के। इसे सूत्र रूप में अगर हम लिखें तो W समानुपाती है IT के, तो इससे स्टेप आएगी W बराबर ZIT, जहाँ पे Z क्या है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक है। तो इस प्रकार से ये 10 प्रश्न आज हमने लघुत्तरीय प्रश्नों के उत्तर देखे हैं। तो अब अगले वीडियो में हम अगले प्रश्न लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।